नमस्कार दोस्तों, study with gyan prakash में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग टीजीटी और पीजीटी के लिए ऑनलाइन आवेदन आप कैसे करेंगे पूरी प्रक्रिया को देखेंगे ए टू जेड। तो सबसे पहले तो ये कि आपको वेबसाइट ओपन करना है। वेबसाइट के लिए आप गूगल खोलिए और उसमें लिखिए U P S E S S B. इसके बाद सबसे ऊपर जो रिजल्ट आएगा उस पर आपको क्लिक कर देना है। ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पर एडवर्टीजमेंट 2022 आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर की जो लाइन है, सबसे पहले आपको विज्ञप्ति मिलेगी और ये विज्ञप्ति जो है आपको बताएगी कि जो आवेदन है वो स्टार्ट हो चुके हैं। तो विज्ञप्ति मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ और इसके बाद ये चीज़ें आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। ठीक है, जो अब आपके लिए टीजीटी की जो टीजीटी का विज्ञापन है वो पहला विज्ञापन है, तो टीजीटी का विज्ञापन भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ पीजीटी का विज्ञापन भी, नेक्स्ट जो विज्ञापन होगा वो पीजीटी का विज्ञापन होगा, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये थोड़ा सा पेजेस लंबे हैं, मतलब ज़्यादा पेजेस हैं, तो इसलिए थोड़ा सा ओपन होने में टाइम लग रहा है। तो ये आपका ओपन हो गया टीजीटी के लिए आपका नोटिफिकेशन। ठीक है, पीजीटी के लिए भी आप यहाँ पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और आगे दिया गया है क्लिक here to apply, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे एक नई वेबसाइट ओपन हो जाएगी। डायरेक्टली इसका लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाकर भी आप इस वेबसाइट तक पहुँच सकते हैं। यहाँ लेफ्ट साइड में आप देखते होंगे ऑल नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगे। आपको एक बार दिखा देता हूँ, सारे नोटिफिकेशन आपको मिल गए हैं टीजीटी और पीजीटी के। और इसके बाद फिर आपको अगर रजिस्ट्रेशन करना है तो उसकी जो प्रक्रिया है वो भी यहाँ पर, उसके लिए एक लिंक यहाँ पर प्रोवाइड करवाया गया है, कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन। ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आप आ जाएंगे, ऊपर दिया गया है ट्रेन ग्रेजुएट टीचर के लिए, नीचे दिया गया है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए। तो अगर आपको इंस्ट्रक्शंस देखने हैं तो यहाँ पर क्लिक करके आप जो हिंदी में या अंग्रेजी में जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो देख लीजिए। हालांकि इनको देखने की ज़रूरत अभी नहीं है क्योंकि यही चीज़ें तो मैं आपको बताने वाला हूँ। और यहाँ एडवर्टीजमेंट आप डाउनलोड कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए अब हम बात करते हैं कि आप अप्लाई कैसे करेंगे। तो टीजीटी में अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ अप्लाई बटन पर आपको क्लिक कर देना होगा। जितने भी विषय हैं सभी के लिए यहाँ पर कुल मिला के पंद्रह विषय हैं, तो पंद्रह विषय के नाम यहाँ पर आ जाएंगे। जिस विषय से आप आवेदन करना चाहते हैं उस विषय को आप यहाँ पर ऑप्ट कर लीजिए, चुन लीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ साइंस, पहला साइंस है तो मैं साइंस में ही आपको अप्लाई करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए नेचर ऑफ पोस्ट दिया गया है और पे स्केल दिया गया है। लोअर एज 21 साल से लेकर 60 साल तक कुछ भी हो आप आवेदन कर पाएंगे। सीटों की संख्या दी गई है, क्वालिफिकेशंस भी यहाँ पर दिया गया है, अगर आप चाहें तो क्वालिफिकेशन यहाँ पर देख सकते हैं। फीस यहाँ पर दिखाई गई है, आप फीस भी यहाँ पर देख सकते हैं।
और प्रेफरेंशियल क्वालिफिकेशन भी दिया गया है, बीएड डिग्री और LT diploma from a recognise university, और एसेंशियल क्वालिफिकेशन भी यहाँ पर दिया गया है। फिर आपको आवेदन करना है तो आपको सिंपली यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पर आकर क्लिक कर देना है। और इसके बाद कुछ इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पर दिए गए हैं। सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आपका जो मोबाइल नंबर हो और ईमेल आईडी हो, ये दोनों वर्किंग में होना चाहिए। अगर ये वर्किंग में नहीं रहा तो भविष्य में आपको दिक्कत होगी। हाई स्कूल, इंटरमीडिएट और सभी जो अनिवार्य योग्यताएं हैं उनके शैक्षणिक बोर्ड, उत्तीर्ण वर्ष, अनुक्रमांक, प्राप्तांक, पूर्णांक, ग्रेड सिस्टम और उनका जो प्राप्तांक है वो सब आपको पहले से कलेक्ट करके रख लेना है, क्योंकि इनकी ज़रूरत पड़ेगी आपको। उत्तर प्रदेश राज्य के निवासी हैं तो उत्तर प्रदेश राज्य के लिए डोमिसाइल प्रमाण पत्र का जो क्रमांक है, जारी करने की तिथि और जारी करने वाले प्राधिकारी का नाम आपके पास होना चाहिए। ओबीसी, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थी होने की दशा में संबंधित जाति प्रमाण पत्र जारी करने की तिथि और जारी करने वाले अधिकारी का नाम। अगर आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग में आते हैं, ईडब्ल्यूएस में आते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आपको जो है ईडब्ल्यूएस का प्रमाण पत्र क्रमांक जारी करने की तिथि और जारी करने वाले प्राधिकारी का नाम भी रखना होगा। बाकी के डॉक्यूमेंट्स भी आपको यहाँ पर पहले कलेक्ट कर लेने चाहिए, उसके बाद ही आप ऑनलाइन आवेदन के लिए बैठें। नीचे यहाँ पर ऑफ लिखा हुआ है, इसको क्लिक करेंगे ऑन हो जाएगा। फिर आपको एक्सेप्ट बटन पर क्लिक कर देना है। Then after आपके लिए यहाँ पर पेजेस ओपन होने स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि आप आप जो है कौन कौन से डिटेल्स आपको कैसे भरना है। सबसे सबसे ऊपर है कैंडिडेट नेम, तो यहाँ पर आप अपना नाम जो है वो हाई स्कूल की मार्कशीट के मुताबिक लिखेंगे और do not enter mister, Mrs, Kumari, doctor, engineer वगैरह कुछ भी प्रीफिक्स यहाँ पर आपको नहीं लगाना है। फिर आता है आपका फादर नेम, फिर यहाँ पर डालेंगे आप अपना मदर नेम, माता का नाम, डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। ये सारी चीज़ें बदलाव में नहीं होंगी, इसलिए इनको ध्यान से भरिएगा। फिर यहाँ पर देखिए जेंडर दिया गया है, मेल फीमेल, और फिर are you married और नॉट, और सिटीजनशिप, ठीक है। डोमिसाइल स्टेट, अगर आप यूपी से हैं तो कुछ पेजेज यहाँ पर और भी खुलेंगे, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं तब यहाँ पर आपको are you dependent of freedom fighter, yes और नो, तो उसी के मुताबिक अगर एक्स सर्विसमैन है, एक्स आर्मी सर्विसमैन, तो यस और नो, और are you handicap, दिव्यांग हैं, तो यस और नो। और इसके बाद नीचे दिया गया है have you participated in any national level of sport competition through state team of UP, तो उसके मुताबिक यहाँ पर यस और नो आप कर देंगे।
अगर यस करते हैं तो डिटेल्स आपसे मांगी जाएगी, मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद देखिए फिर यहाँ पर कैटेगरी, कैटेगरी में general, S C, S T, O B C, non creamy layer, तो अपनी जो कैटेगरी है उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लें, ठीक है। जो कुछ भी है, मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा, ईमेल आईडी डाल दीजिएगा और नेम यहाँ पर डाल दीजिए, जो नाम है केयर ऑफ करके, हाउस नंबर, स्ट्रीट नंबर, मतलब आपको अपना यहाँ पर एड्रेस डाल देना है। यहाँ नीचे आपको डिस्ट्रिक्ट नेम, डिस्ट्रिक्ट नेम भी आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद फिर क्रम से आगे बढ़ेंगे आप, तहसील, जो भी आपकी तहसील हो, फिर यहाँ पर ब्लॉक का नाम भी आपको सेलेक्ट करना होगा, पुलिस स्टेशन और विलेज नेम, ये ऑप्शनल रहता है। यहाँ पर आपको अपना पिन कोड डाल देना है। नीचे आइए, एकेडमिक क्वालिफिकेशन की डिटेल्स यहाँ पर डालनी है, जिसमें हाई स्कूल के अंतर्गत बोर्ड का नाम, ठीक है, जैसे मान लेते हैं आपका जो हाई स्कूल है वो यूपी बोर्ड से है तो उत्तर प्रदेश बोर्ड ऑफ ऐसे चुन लीजिए। कब आपने पास आउट किया हुआ है तो उसी के मुताबिक यहाँ पर आप अपना जो पासिंग ईयर है उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लें। रोल नंबर डालिए, इवैल्यूएशन टाइप यानी कि मार्क्स अगर आपको मिले थे तो मार्क्स यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, कितने अंक प्राप्त हुए थे कितने में से और कौन सा डिवीज़न था, ये चीज़ यहाँ पर डालनी है। और सेम जो प्रोसेस है वो इंटरमीडिएट के लिए भी है, तो इंटरमीडिएट के लिए भी आपको बस करना कुछ नहीं है और यहाँ पर जो डिटेल्स हैं उसको सेलेक्ट कर लेना है और मार्क्स है तो बाकी की जानकारी यहाँ पर उसी के मुताबिक डाल देनी है। फिर देखिए यहाँ पर एसेंशियल क्वालिफिकेशन नेम आ जाएगा, तो BSc with physics and chemistry from a recognise university. तो यहाँ पर देखिए जो विषय, जिस विषय के लिए आप आवेदन कर रहे होंगे उसी के मुताबिक यहाँ पर जो कॉलम है वो ओपन होंगे। तो ये देखिए एसेंशियल है कि आपने बीएससी किया हुआ हो, अगर आप साइंस से अप्लाई कर रहे हैं तो फिजिक्स और केमिस्ट्री के साथ, तो इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन भी यहाँ पर दिया गया है, लेकिन क्योंकि BSc with physics and chemistry में कोई इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन यहाँ पर नहीं दिया गया है, हाँ यहाँ एक्वायर्ड क्वालिफिकेशन में यस कर देना है आपको कि हाँ आपने बीएससी फिजिक्स और केमिस्ट्री से किया हुआ है। सेकेंड ईयर तक भी आपने किया है तब भी आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यहाँ पर स्टेट नेम किस स्टेट से आपने किया है वो स्टेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद यहाँ फिर आप देखेंगे यूनिवर्सिटी का नाम आपको डालना है, तो जो भी आप जिस भी यूनिवर्सिटी से आपने किया हो उसका नाम यहाँ पर डालिए। ईयर ऑफ पासिंग सर्टिफिकेट का जरूर जो रोल नंबर है लास्ट ईयर का वो डाल दीजिए। इशू कब हुआ था, इशू डेट डालना है आपको यहाँ पर। इवेल्यूशन टाइप आपको डाल देना है, अगर मार्क्स हैं तो कितने में से कितने मार्क प्राप्त हुए ये आपको डाल देना है। यहाँ परसेंटेज नहीं भी होगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
फिर देखिए BEd degree from a recognise university, तो अगर आपके पास बीएड ही है, ठीक है, तो ये जो पहला इक्विवेलेंट वाला दिया गया है कॉलम, इसको आपको टच नहीं करना है। अगर आपने बीएड किया हुआ है दो साल का या एक साल का तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर आपको बस यस कर देना है, ठीक है। और अगर आपने बीएड नहीं किया किया हुआ है तब आप यहाँ पर इक्विवेलेंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन खुल के आएंगे, कौन कौन से, एक तो आएगा एलटी डिग्री डिप्लोमा वाला आएगा, तो मतलब अगर आपने एलटी किया हुआ है तब के लिए है ये, लेकिन अगर आपने बीएड ही किया हुआ है तो बस आपको इससे कोई मतलब फिर आपका नहीं बनता है और आपको सिंपली जो है यहाँ पर यस कर देना है। फिर यहाँ पर देखिए किस स्टेट से आपका बीएड कंप्लीट हुआ था वो स्टेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और स्टेट के बाद जो जानकारी जैसे आपने ऊपर दी थी उसी के मुताबिक कि कब पास आउट किया, रोल नंबर क्या था, इशू डेट क्या था, मार्क्स मिले थे कि परसेंटेज मिला था कि ग्रेड मिला था, उसी के मुताबिक यहाँ पर आपको जानकारी फिलअप कर देनी है। और ये तीसरा वाला अगर देखो एक और दो कंप्लीट हो गया, तीसरा कॉलम है ग्रेजुएट एंड बीएड, तो जो लोग चार साल का इंटीग्रेटेड डिग्री रखते हैं बीएड वाला, ये उनके लिए है। तो जो लोग चार साल का रखते हैं वो लोग तीसरे के तीसरे कॉलम को भरेंगे और जो लोग दो साल की दो साल का बीएड किए हुए हैं वो लोग सिर्फ कॉलम एक और दो को भरेंगे, ठीक है। Graduate and BEd from the concern subject mentioned in the qualification given in the Uttar Pradesh Secondary Education Act 1921 chapter 2 regulation appendix है, जो कुछ भी है। तो अगर चार साल का इंटीग्रेटेड डिग्री है आपके पास ग्रेजुएट और बीएड की, तब आपको ये टच करना है, नहीं तो इसको आपको ऐसे ही छोड़ देना है, ठीक है। तो ऐसे इसको आपको छोड़ देना है। और नीचे देखिए यहाँ पर ये कैप्चा है, कैप्चा को डालकर वैलिडेट एंड प्रीव्यू पर आकर आपको क्लिक कर देना है। तो सारे प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद आइए हम आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आपका जो रजिस्ट्रेशन होगा वो डन हो जाएगा। तो यहाँ पर लिख के आ जाएगा congratulations you have been registered successfully, ठीक है। बाकी डिटेल्स यहाँ पर आपको शो होने लगेगी जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। और यहाँ पर click here to proceed for payment, तो जो पेमेंट आपको करना है वो पेमेंट आप यहाँ पर करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से हम लोग जो अपना रजिस्ट्रेशन है उसको कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद बा, बारी आती है फ़ी पेमेंट करने की। तो फ़ी में पेमेंट पर जब आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा और आपको जो फ़ी पेमेंट करना है वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने पेमेंट करने के लिए ऑप्शन उपलब्ध हो जाएंगे। इसमें एसबीआई की नेट बैंकिंग भी है, अदर बैंक नेट बैंकिंग का ऑप्शन भी है। हाँ, अदर बैंक में आपको सत्रह रुपये सत्तर पैसे का चार्ज देना होगा, जबकि एसबीआई से करेंगे तो कोई चार्ज यहाँ पर नहीं देना है। और डेबिट कार्ड के बारे में बात करें तो डेबिट कार्ड में भी कोई चार्ज नहीं है, लेकिन क्रेडिट कार्ड में आपको बारह रुपये अट्ठानवे पैसे मतलब तेरह रुपये आपको चार्ज देने होंगे। यूपीआई में भी कोई चार्ज नहीं है। एसबीआई ब्रांच से जाकर अगर आप इसे अपडेट करते हैं कैश से या चेक से तो उनसठ रुपये का चार्ज आपको देना पड़ेगा।
तो इस प्रकार से जो आपकी फ़ीस है वो जमा हो जाएगी। फ़ीस जमा करने के बाद आपको फिर से ये जो पेज रहेगा U P S C S S B dot Pariksha dot N I C dot in, यहाँ पर आपको पेज को ओपन करना है। सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पर आकर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद एक पेज ओपन होगा जिसमें आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपका है वो आपको यहाँ पर डालकर प्रोसीड बटन पर क्लिक कर देना होगा। और देन आफ्टर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी जो इमेज और सिग्नेचर है, ठीक है, फ़ोटो और सिग्नेचर यहाँ पर दिया गया है कि साइज़ क्या होनी चाहिए, तो दोनों आपको अपलोड करना है, फ़ोटो अलग सिग्नेचर अलग। और आपको बता दें कि इसमें जो डीपीआई सेटिंग रहेगी फ़ोटो और सिग्नेचर दोनों में 200 डीपीआई पे रहना चाहिए और फ़ोटो 35 केबी के अंदर हो और सिग्नेचर 15 केबी के अंदर हो। और साइज़ आप देख रहे हैं कि इसी साइज़ में आपको जो है स्कैन करके फ़ोटो और सिग्नेचर को अपलोड करना है। ये नीचे कैप्चा कोड रहेगा, ये आपको यहाँ पर क्लिक करके फिर आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपका नया फॉर्म ओपन हो जाएगा, यानी कि ये फॉर्म का दूसरा भाग होगा। और I declare पर आकर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। पूरा फॉर्म खुल के आपके सामने आ जाएगा जो आपने अभी तक फिलअप किया हुआ है। इसमें कुछ नए ऑप्शन भी आपको मिलेंगे, लाइक एज जो बीएड की उपाधि आपके पास है उसके लिए आपको यहाँ पर नो दिया गया है, इसको यस कर देना है। और अगर आपने एमएड किया हुआ है तो यस are no यहाँ पर, या फिर डी फिल या पीएचडी की हुई है तो यस are no आपको यहाँ पर कर देना है। और नीचे आपको जो है कैंडिडेट का परमानेंट एड्रेस, करस्पॉन्डिंग एड्रेस और सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दे देनी होंगी। और देन आफ्टर फ्रेंड्स, किस कॉलेज के लिए आप आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं, जैसा कि आप जानते हैं कि जो महिलाएं हैं वो महिला वर्ग और पुरुष वर्ग यानी बालक बालक और बालिका दोनों में आवेदन कर सकते हैं। पुरुषों के लिए थोड़ा सा कंडीशन है, जैसे कि अगर पुरुष कैंडिडेट हैं संगीत में आवेदन करना चाहते हैं तो बालक और बालिका दोनों के लिए अनुमन्य है। लेकिन अगर पुलिस पुरुष जो हैं वो अदर ग्रुप के लिए हैं तो वो सिर्फ बालक जो हैं बालक वर्ग में ही आवेदन कर पाएंगे। तो महिलाएं दोनों में कर सकती हैं, पुरुष सिर्फ अपने वर्ग में करेंगे, ये बात ध्यान रखना। एक दो विषयों में एक्सेप्शन दिया गया है जिससे कि म्यूजिक वगैरह है, ठीक है। तो ये आपको सेलेक्ट कर लेना है। नीचे I accept the above declaration इस पर क्लिक करेंगे, यस आएगा, उसको आपको एक्सेप्ट कर लेना है। और जैसे ही आप उसे एक्सेप्ट करेंगे आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा, फॉर्म आपका सबमिट हो जाएगा। और यहाँ पर आपको अपनी एप्लीकेशन आईडी मिल जाएगी और रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और फिर आप अपने फॉर्म को प्रिंट करके रख सकते हैं, ठीक है।
तो फ्रेंड्स ये थी पूरी प्रक्रिया। उम्मीद करता हूँ कि आपको हर बात समझ में आ गई होगी। और अगर भी, अभी भी आपके पास कोई डाउट है तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं उस पर आपको जो है एक वीडियो बना के दे दूंगा ताकि आपको हर बात उपलब्ध रहे, हर जानकारी बिल्कुल क्लियर रहे। अच्छा हाँ, एक बात बताना चाहूँगा कि बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि उनका जो कास्ट और डोमिसाइल है वो कितना पुराना होना चाहिए। तो आपको बता दें कि कास्ट और डोमिसाइल दोनों कम से कम तीन साल अगर पुराने हैं, तीन साल तक के हैं, तो आप उसे बेधड़क लगा सकते हैं। हाँ, वो ऑनलाइन वेरीफाई हो रहा हो, इस बात का ध्यान जरूर दीजिएगा कि ऑनलाइन वेरिफिकेशन उसका हो सके, ठीक है। ई डब्ल्यू एस के लिए आपको बता दें तो ई डब्ल्यू एस के लिए जो सर्टिफिकेट बनता है वो एक ही वित्तीय वर्ष के लिए होता है, तो नया बनवा कर ही आवेदन करें और इसलिए अभी जो है अप्लाई कर देंगे तो एक आध हफ्ते में आपको मिल जाएगा। और अगर बाकी कोई दिक्कत आती है तो कमेंट करिएगा, सारी सहायता आपको उपलब्ध करवाई जाएगी। तो हाँ फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।